आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि पराली जलाने का मुद्दा काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। और पराली जलाने का मतलब होता है कि आप देखिए जो किसानों के फसल के अवशेष बचते हैं ना, उसमें आप देखते होंगे कि आग लगा दी जाती है। और इससे आप देखिए पर्यावरण को नुकसान तो होता ही है, साथ में किसानों के जो किसान की खेती है, खेत है, उसकी उत्पादन क्षमता भी घटती है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के किसानों की हा-, आर्थिक हालत कितनी कमज़ोर है। आए दिन आप लोग सुनते रहते हैं इतने किसानों ने आत्महत्या की हुई है। तो देखिए सरकार की तरफ से अगर कुछ कदम उठाए जाते हैं, कुछ कदम किसानों की तरफ से उठाए जाते हैं, तो इसका बेहतर समाधान निकाला जा सकता है और इसे देसी खाद बनाया जा सकता है। और इसे आप देखिए खेत में ही गलाकर देसी खाद में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो इस पर हम लोग एक, एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं पराली जलाने पर, क्योंकि इस तरह के टॉपिक से आप देखते हैं कि आपकी परीक्षाओं में भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या वन डे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। हरित क्रांति के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। देखिए गेहूं का ऊपर का हिस्सा आप लोग काट लेते होंगे और फिर आप लोग नीचे देखते होंगे, उसे ही अवशेष कह देते हैं, ठीक है। और देखिए पंजाब, हरियाणा, खासकर उत्तर प्रदेश, इन क्षेत्रों में आप देखिए ज़्यादा ये समस्या देखने को मिलती है। हरित क्रांति ने भारत में विशेष रूप से पंजाब और हरियाणा में कृषि के तरीकों को रूपांतरित, रूपांतरित कर दिया। सरकार के रूप में के रूप में एक गारंटी की खरीदार और न्यूनतम समर्थन मूल्य से समर्थित धान व गेहूं की अधिक उपज देने वाली किस्मों के अर्थशास्त्र ने एक फसल दो अधिकार को जन्म दिया है और इसके साथ ही फिर पराली दहन की प्रथा जीवंत हुई है। यहाँ हरित क्रांति की बात हुई है और हरित क्रांति की बात होती है तो 1960 के दशक की बात होती है। नॉर्मन बोरलॉग का नाम आप लोग सुने होंगे, इन्होंने कोशिश की थी और इन्हें ही आप लोग हरित क्रांति के जनक के नाम रूप में भी जानते हैं। और आप देखेंगे भारत में अगर हरित क्रांति का जनक कहें तो एम एस स्वामीनाथन को जाता है। और हरित क्रांति के बढ़ने के कारण बीसवीं सदी में मध्य में आप देखेंगे नई उच्च गुणवत्ता वाली उड़ा फसलें बोई गई और इनका प्रभाव भी एक तरह से आप देखिए देखने को मिला।
और यहाँ एक और याद रखिए, न्यूनतम समर्थन मूल्य की बात होती रहती है, इस पर कानून बनाने की बात भी होती रहती है। देखिए, कहने का न्यूनतम समर्थन मूल्य या एमएसपी कहने का मतलब होता है कि कम से कम किसानों की फसल इतने पर तो बिके, एक कानून तो आ जाए, क्योंकि आप देखते हैं कि बिचौलिए किस तरह से किसानों को लूटते हैं। एक आधिकारिक रिपोर्ट के अनुसार देश में सालाना 500 मिलियन टन से अधिक पराली यानी कि फसल अवशेष का उत्पादन होता है और जिसमें अनाज फसल चावल, गेहूं, मक्का, मोटे अनाज कुल फसल अवशेष का 70% भाग का निर्माण करती हैं। और गेहूं में तो आप देखेंगे सबसे ज़्यादा उसकी बाली ही आप देखते हैं कि काम आती है, नीचे का बाकी हिस्सा कई किसान होते हैं जो आप देखिए अपने पशुओं के लिए चारा के रूप में, भूसा के रूप में रख लेते हैं और बाकी जिन्हें ज़रूरत नहीं होती है वो खेतों में ही जला देते हैं। पराली दहन अक्टूबर के आसपास शुरू होती है और नवंबर में अपने चरम पर होती है और जब दक्षिण पश्चिम मानसून वापस वापस लौट रहा होता है। प्रतिबंध लगाने और किसानों को दंडित किए जाने भर से ही पराली दहन की रोकथाम संभव नहीं है। और ये तो आप लोग भी जानते हैं कि कोई भी कानून ले आकर आप लोग जबरदस्ती थोपें किसी पर, उसे दंड दें, तो उससे समाधान निकाल पाना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन अगर आप लोग जागरूकता फैलाते हैं तो उसका रिजल्ट बहुत बेहतर रहता है। भविष्य में इस पर रोक के लिए एक स्थायी और प्रभावी समाधान की आवश्यकता है। और ये अभ्यास अभी भी क्यों प्रचलित है? भारत किसान किसान भारतीय किसान दशकों से पराली दहन का अभ्यास कर रहे हैं और इसके कई कारण हैं। इसमें इनमें से कुछ प्रमुख कारण हैं। सर्वप्रथम यह फसल अवशेष से मुक्ति पाने का सबसे सरल और सस्ता तरीका होता है कि फसल आप देखिए कि कुछ नहीं करना होता है, जो अवशेष बचता है उस पर आग लगा देते हैं और फुर्सत हो जाते हैं। दूसरा, फसल की यांत्रिक कटाई में उछाल के साथ पराली की समस्या बड़ी है क्योंकि इसमें एक से दो फीट लंबा ठूंठ छोड़ जाता है और जिसमें जिसे स्वयं सड़कर नष्ट होने में लगभग एक से पाँच यानी कि एक दशमलव पाँच मंथ लगते हैं। यानी कि आप देखिए तब तक किसान अपने खेत को ऐसे ही नहीं छोड़ सकते हैं। लेकिन किसानों के पास यह पर्याप्त समय नहीं होता है क्योंकि उन्हें अगली फसल के लिए तैयार खेत तैयार खेत की आवश्यकता होती है और इसलिए भी अवशेष के सड़ने की प्रतीक्षा करने के बजाय उसे जलाकर तुरंत नष्ट करने कर देने का रास्ता चुनते हैं। अगर आप देखिए कि अगर वो सड़ जाता है, वहीं गल जाता है, तो वो आप सोचिए किसानों के खेतों के लिए फायदेमंद होता है, खाद में बदल जाता है। लेकिन इतना टाइम किनके किसानों के पास नहीं होता है।
अगर भारत में पराली दहन से संबंधित समस्याएं देखें तो पराली दहन से वायुमंडल में कार्बन मोनोऑक्साइड यानी कि CO, methane CH4, cancer कारक पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, बाष्पशील कार्बनिक यौगिक जैसे जहरीली प्रदूषक उत्सर्जित होते हैं। क्या? ये पराली जलाने से, ये अवशेष जलाने से ये प्रदूषक आसपास के वातावरण में फैल जाते हैं और स्मॉग की मोटी परत बनाकर वायु की गुणवत्ता और लोगों के स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। और यह दिल्ली के वायु प्रदूषण के प्राथमिक कारणों में से एक भी है। और दिल्ली में तो आप देखते होंगे कि सांस लेना दुश्वार हो जाता है। मृदा के लिए भी जोखिम है इनसे। पराली दहन से मृदा की उर्वरकता घटती है। जो आप देखते हैं खेत की खेत मिट्टी होती है ना, उसकी उत्पादन क्षमता भी घटती है। भूसी को भूमि पर जलाने पर इसके पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं और उससे उत्पन्न ऊष्मा मृदा में प्रवेश कर जाती है, जिससे क्षरक क्षरण में वृद्धि होती है। और जो छोटे छोटे कीट होते हैं, केंचुए होते हैं, जिन्हें आप देखिए किसानों का मित्र भी कहा जाता है, वो भी जलकर नष्ट हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। तो ये मृदा या मिट्टी को नुकसान भी पहुंचाते हैं, उत्पादन क्षमता को गिराते भी हैं और उपयोगी सूक्ष्म जीवों एवं नमी की हानि होती है। मित्र कीटों के नष्ट होने से शत्रु कीटों का प्रकोप बढ़ जाता है और जिसके फलस्वरूप फसलों की रोग प्रवणता की वृद्धि होती है और मृदा की ऊपरी परतों की घुलनशीलता क्षमता की भी कमी कम हो जा गई है। जलवायु परिवर्तन प्रेरित पराली दहन। जलवायु परिवर्तन के कारण कटाई मौसम की अवधि में कमी आई है, जिससे किसानों की खरीफ और रबी फसलों के बीच अपने खेती को खेतों को तेजी से पुनः तैयार करने के लिए विवश कर दिया है। और इसके लिए पराली दहन को भी सबसे तेज और सरल तरीका पाते हैं। समर्थन में वृद्धि, दहन में वृद्धि। ये उत्तरवर्ती दशकों में उठाए गए नीतिगत कदमों में बिजली और उर्वरक के लिए सब्सिडी की शुरुआत करना शामिल है। और इसके साथ ही कृषि हेतु ऋण तक पहुंच की आसानी से फसल की पैदावार और कृषि उत्पादकता में व्यापक वृद्धि हुई है और जिससे जिसने फिर पराली दहन की समस्या को और मजबूत किया है। एक पराली जलाने की बात होती है तो छत्तीसगढ़ मॉडल की बात होने लगती है। पराली का उपयोग किस तरह से छत्तीसगढ़ कर रहा है। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा गोठान स्थापित करने के रूप में एक अभिनय अभिनव प्रयोग किया है। गौठान एक समर्पित पाँच एकड़ का भूखंड होता है और जिसे प्रत्येक गांव द्वारा साझा रूप से धारण किया जाता है और यह पराली दान के माध्यम से गांव की समस्त अप्रयुक्त पराली एकत्रित की जाती है और इन्हें गाय के गोबर और कुछ प्राकृतिक एंजाइमों के साथ मिलाकर जैविक खाद में रूपांतरित किया जाता है। और इस योजना से ग्रामीण युवाओं के लिए रोजगार का भी सृजन होता है और किसानों को खाद भी मिल पाता है और उससे आप देखेंगे उनके खेत की उत्पादन क्षमता भी बढ़ती है। आगे की राय क्या हो सकती है इसमें?
फसलोत्तर विनियमन एवं प्रोत्साहन, फसल कटाई एवं पराली से खाद निर्माण हेतु मनरेगा जैसी योजनाओं को शुरू करने और फसलोत्तर प्रबंधन को जमीनी स्तर पर विनियमित करने की आवश्यकता है। अपने पराली को पुनः उपयोग और पुनर्चक्रण करने वाले किसानों को सरकार राष्ट्रीय प्रोत्साहन भी प्रदान कर सकती है, यानी कि उन्हें एक तरह से आप देखिए मदद कर, आर्थिक मदद दी जा सकती है। पराली का चारे के रूप में उपयोग, गेहूं की पराली का मवेशियों के चारे के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। गेहूं की ठूंठ से तैयार तूड़ी को इसके पोषक मूल्य के कारण मवेशियों के लिए सबसे अच्छा भूसा चारा माना जाता है। और तकनीकी हस्तक्षेप, सूक्ष्म जीव भूसा पराली दहन को कम करने के लिए कई अभिनव उपाय विकसित किए गए। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने सूक्ष्म जीव पूसा विकसित किया है जो पराली के सड़न को तेज करता है और 25 दिन के भीतर पराली को खाद में रूपांतरित कर देता है और जिसके परिणाम स्वरूप मृदा की गुणवत्ता में भी सुधार होता है। लेकिन इसकी जानकारी अभी भी किसानों के पास नहीं है, जागरूकता किसानों के पास नहीं है। हैप्पी सीडर, पराली को जलाने के बजाय हैप्पी सीडर नामक एक ट्रैक्टर माउंटेड मशीन का उपयोग किया जा सकता है जो चावल की भूसी को काटती और उठाती है, खाली हुई भूमि में गेहूं का बीज बोती है, फिर भूसी को बोए गए क्षेत्र के ऊपर गीली घास के रूप में बिछा देती है। पराली का पुनर्चक्रण और पुनः उपयोग, कागज और कार्डबोर्ड सहित कई उत्पादों के निर्माण के लिए पराली का पुनर्चक्रण किया जा सकता है। इसके अलावा इसे खाद के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उदाहरण के लिए दिल्ली के बाहर पल्ला गांव में नंदी फाउंडेशन द्वारा किसानों से 800 मैट्रिक टन धान अवशेष की खरीद खाद निर्माण के लिए की गई है। और फसल अवशेष का उपयोग चारकोल गैसीकरण, बिजली उत्पादन, जैव एथेनॉल के उत्पादन हेतु औद्योगिक कच्चे माल जैसे विभिन्न उद्देश्यों के लिए भी किया जा सकता है। अंत में यही कहा जा सकता है कि सब कुछ किया जा सकता है, लेकिन जागरूकता तो हो, सरकार की तरफ से कुछ कदम तो बढ़ाए जाए, क्योंकि किसान आप भी जानते हैं और सब लोग जानते होंगे किसान की हालत कितनी बुरी बनी हुई है, नाजुक बनी हुई है। तो इस तरह से एक ओवरव्यू देख लिया करिएगा, किसी भी टॉपिक चर्चा में रहता है, क्योंकि उससे क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना बनी रहती है। कई बार डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेता है आप लोगों से, ठीक है। और किसी टॉपिक के बारे में बात करनी हो तो उसका बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे।